नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv, मैं हूं मनीष भदौरिया। यूपी विधानसभा सत्र काफी हंगामेदार चल रहा है। पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पर जमकर हमलावर हैं। सदन में सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के बीच जमकर नोकझोंक हो रही है। सदन में नेता प्रतिपक्ष अखिलेश यादव सदन के अंदर और सदन के बाहर से सरकार पर हमलावर दिखाई दे रहे हैं। वहीं अखिलेश पर लगातार सुभाषपा के राष्ट्रीय महासचिव अरुण राजभर पलटवार कर रहे हैं। इन तमाम मुद्दों पर सुभाषपा के राष्ट्रीय महासचिव अरुण राजभर ने prime tv से खास बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं।
उत्तर प्रदेश विधानसभा की कार्रवाई शुरू हो चुकी है और सदन में सरकार और विपक्ष एक दूसरे पर लगातार आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। सदन के पहले ही दिन भारी हंगामा हुआ था, सदन के अंदर प्रदर्शन किया था विपक्ष ने। इस पूरे मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ सुभाषपा के राष्ट्रीय महासचिव अरुण राजभर जी मौजूद है। अरुण जी, किस प्रकार से देखते हैं सदन की कार्रवाई चल रही है, सरकार और विपक्ष लगातार एक दूसरे के आमने सामने है और, और पहले ही दिन जमकर हंगामा भी सदन में हुआ था।
देखिए, समाजवादी पार्टी विपक्ष की बड़ी पार्टी है। वो खुद नहीं चाहती है कि उत्तर प्रदेश की जनता के मुद्दों पर चर्चा हो, और चर्चा न हो इसलिए वो हर मुद्दे पर हंगामा कर रहे हैं। तो हंगामा करने वालों का एक चेहरा पहले भी रहा है, ये गुंडागर्दी, अराजकता और जमीन लूटना, गरीबों के साथ अन्याय करना। तो इनके चेहरे को अब जनता बखूबी समझ रही है कि ये आ, मुद्दों पर चर्चा न करके ये सिर्फ हंगामा करके ये समय व्यतीत कर रहे हैं। तो ये टाइम पास कर रहे हैं। टाइम पास करने वालों को अब जनता ने बहुत अच्छे तरीके से टाइम पास करने के लिए लगा दिया है कि अब आपको सत्ता में नहीं आना है, अब आपको उत्तर प्रदेश की जनता हमेशा से टाइम पास करने के लिए कमरे में कैद कर दिया है। तो उत्तर प्रदेश के जो मुद्दे हैं, हम चाहे एक समान अनिवार्य फ्री शिक्षा के मुद्दे हों, चाहे घरेलू बिजली के बिल माफ़ी का मुद्दा हो, चाहे जातिवार जनगणना का हो, सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट का हो, और चाहे भर और राजभर जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने का हो, गोंड समाज को अनुसूचित जनजाति का प्रमाण पत्र जिलों में नहीं मिल रहा है उसको दिलाने का हो, और बंजारा समाज का जो एक अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए राज्य सरकार ने प्रस्ताव भेजने का पहल किया था, अभी तक उस पर कोई चर्चा नहीं हो रहा है। तो जो मुद्दे जनता के हैं, चाहे महंगाई हो, चाहे रोजगार का मुद्दा हो, चाहे बेरोजगारी का मुद्दा हो, इन मुद्दों पर समाजवादी पार्टी सिर्फ बाहर, यह आईना उसका है कि बाहर कम दफ्ती लेकर के लिख करके ये जाते हैं सदन के अंदर, तो उस पर चर्चा नहीं करते हैं, सिर्फ दफ्ती दिखा करके ये टाइम पास करते हैं। तो जनता ने इनके चेहरे को बहुत बखूबी जब से सदन चल रहा है तब से देख रहा है कि हर मुद्दे पर ये बहस करने से भाग रहे हैं। क्यों भाग रहे हैं? आप सत्ता में थे तो आपने अगर न्याय किया होता, आप अगर समाज के उपेक्षित वर्गों को इंसाफ दिया होता, भागीदारी दिया होता, आज वह खुल के लोग कहते हैं कि नहीं, हमको इंसाफ मिला, हमको न्याय मिला। आपकी सरकार में स्वजाति अपने समाज को सिर्फ लाभ पहुंचाया, बाकी सभी लोगों के साथ आपने जुल्म, अन्याय, अत्याचार और उनके साथ धोखा किया, तो उसका खामियाजा तो उत्तर प्रदेश की जनता इनको दे रही है। तो आने वाले समयों में इनको भी पता चल जाएगा कि हम हंगामा करके अब उत्तर प्रदेश में हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि जवाब सत्ता पक्ष से लेने के बजाय आप हंगामा कर रहे हैं। अगर आप सवाल जनता के उठा रहे हैं तो सरकार का जिम्मेदारी है उस पर जवाब देने का, लेकिन आप सवाल उठाने की बजाय आप हंगामा करके समय व्यतीत कर रहे हैं। जनता बहुत समझदार है, जनता फैसला करेगी कि दो हज़ार चौबीस में हंगामा करने वालों को कौन सा स्थान दिया जाएगा।
विपक्ष पार्टी जो समाजवादी पार्टी है, मुख्य विपक्षी पार्टी है, उसने सदन में स्वास्थ्य का मुद्दा उठाया। कल अखिलेश यादव ने लॉ एंड ऑर्डर की बात कही और कहा कि उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था जो है वो ध्वस्त हो चुकी है। इस पे आपके क्या विचार है कि उनके, क्योंकि उनकी भी सरकार रही है, लॉ एंड ऑर्डर के मुद्दे उन, उनकी सरकार में भी उठते रहे हैं और अब विपक्ष जो है भारतीय जनता पार्टी की सरकार पे लॉ एंड ऑर्डर, स्वास्थ्य व्यवस्था पे तमाम तरह की चीज़ें आरोप लगा रहा है कि व्यवस्थाएं ठीक नहीं है।
देखिए, उत्तर प्रदेश की स्वास्थ्य व्यवस्थाएं पहले आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं जनता देख रही थी, हम भी देख रहे थे, वेंटिलेटर पर स्वास्थ्य विभाग चला गया था। यही श्री अखिलेश यादव जी के मंत्री भ्रष्टाचार कर, करने में लगे हुए थे और जितने मेडिकल कॉलेज थे और जितने आ, हमारे डॉक्टर थे, नर्स थे, इन सब के साथ कितना छल किया, कितना अन्याय किया, ये जगजाहिर है। आज भी जो वेंटिलेटर पर स्वास्थ्य विभाग को पहुंचाया गया था पूर्व की सरकारों द्वारा, आज उस पर सार्थक बहस करने का समय था। आज उस पर बेहतर करने के लिए कि हम आ, क्या बेहतर कर सकते हैं स्वास्थ्य विभाग में, उस पर चर्चा करने के बजाय आप चर्चा से भाग रहे हैं। सवाल है कानून व्यवस्था। उत्तर प्रदेश में एक बहुत बड़ा मुद्दा है। उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूर्व की सरकारों में आप देखेंगे और वर्तमान की सरकारों में, तो पहले बम ब्लास्ट उत्तर प्रदेश में बहुत होते थे, आतंकी हमला होते थे और गिरोह चलता था, आतंकियों को संरक्षण देने का काम होता था, अपराधियों को संरक्षण देने का काम होता था। तो एक भय का माहौल जो जनता में पैदा हो गया था, वह अब अपराधियों में भय का माहौल है। जैसे इलाहाबाद में जो घटना घटी है, ये दुखद घटना है, <coughs> ये निंदनीय घटना, ऐसा नहीं होना चाहिए। आ, कानून से ऊपर कोई नहीं है, लेकिन जिन अपराधियों द्वारा ये कृत्य कराए जा रहे हैं उनको भी तो पालने पोसने का काम सपा नहीं किया, बसपा नहीं किया, वर्तमान में कर रही है। तो आप ऐसे अपराधियों को संरक्षण देंगे तो कहीं न कहीं इस तरह की घटनाएं सामने आएंगी। तो आप अगर पीछे नहीं खड़े हैं तो इस तरह की घटनाएं नहीं होती। तो समाजवादी पार्टी का चेहरा भी बेनकाब हो गया कि आप सिर्फ अपराधी, गुंडे, मवालियों को आप साथ लेकर के राजनीति करते हैं, उनके सहारे राजनीति करना चाहते हैं। तो उत्तर प्रदेश की जनता कानून व्यवस्था के मुद्दे, मुझे नहीं लगता है कि संगठित अपराध उत्तर प्रदेश में हो रहा हो। हाँ, ऐसे अपराध हो रहे हैं जिन अपराधों में अब विपक्ष के जो अब आपराधिक प्रवृत्ति के नेता हैं वो संलिप्त हैं, तो वही घटनाएं हो रही हैं। तो उस पर भी प्रशासन और शासन पूरी मुस्तैदी से कार्रवाई कर रहा है। तो इसीलिए समाजवादी पार्टी को बेचैनी हो रही है, कहीं हमारा चेहरा अब जनता के सामने बेनकाब होता जा रहा है, तो वो चिल्लाने में लगे हुए हैं।
आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष और आप लगातार वर्तमान सरकार से ज़्यादा हमलावर सपा के लोगों पर हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष सपा के अखिलेश यादव पर हैं। इस पर जो है वो चुटकी लेते हुए देखे गए हैं। इसके बाद एक फ़ोटो जो है वो वायरल हुई थी जिसमें डिप्टी सी एम और ओमप्रकाश राजभर जी एक साथ दिखे थे। तो कहीं ना कहीं ये सुगबुगाहट आ रही है कि दो हज़ार चौबीस चुनाव के पहले सुभाषपा भाजपा के साथ गठबंधन कर सकती है। क्या विचार है आपके?
देखिए, माननीय प्रोफेसर रामगोपाल यादव जी अपने रिश्तेदार को जो भूमाफिया के गिरोह में शामिल थे, उनको बचाने के लिए रात के अंधेरे में फूल माला लेकर के माननीय योगी आदित्यनाथ जी से मिलते हैं, तो किसी प्रकार का सवाल नहीं होता है। लेकिन माननीय ओमप्रकाश राजभर जी गरीबों के मकान भूमाफिया के नाम पर उजाड़े जा रहे हैं, भूमिहीन लोगों के मकान उजाड़े जा रहे हैं, अगर उनको उस समस्या को लेकर माननीय मुख्यमंत्री से मिलते हैं तो ये सब कहते हैं, सपाई और बसपाई कांग्रेसी कहते हैं कि भाजपा से मिल रहे हैं। तो इनको तो मुद्दे पर बात करना नहीं है। अगर हम भर और राजभर जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए प्रस्ताव भिजवाने के लिए हम मुख्यमंत्री से मुलाकात कर रहे हैं, तो ये तो बोल नहीं पा रहे हैं। बोले हैं कि नहीं, हाँ ये होना चाहिए, आपकी हैसियत नहीं है कि आप सामाजिक न्याय समिति की रिपोर्ट लागू करने के लिए बोल दीजिए, आप भर और राजभर जाति को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने के लिए बोल दीजिए। तो ये आप सिर्फ ये कह करके निकल जाइए कि नहीं ये वो उनसे मिले हैं, वो उनसे मिले, तो मैं कहता हूं आप अपराधियों से मिले हैं, आप आतंकवादियों से मिले हैं, आप भ्रष्टाचारियों से मिले हैं, आप दबंगों से मिले हैं और आप पूंजीपतियों से मिले हुए हैं। आप कहते हैं मैं पिछड़ों का नेता हूं और आप अति पिछड़े नेताओं को अपमानित करते हैं, कहते हैं छुट भैया नेता है। तो छुट भैया नेता जब साथ आते हैं तो कहते हैं बड़े भैया हैं, अब जब साथ छोड़ देते हैं तो छुट भैया हो जाते हैं। इसका मतलब कि आप उन तमाम उपेक्षित वर्ग के नेताओं को अपमानित कर रहे हैं। इनके पिताजी खुद नहीं चाहते थे कि अति पिछड़े वर्ग का कोई नेता उभरे। आज माननीय ओमप्रकाश राजभर जी पूरे अति पिछड़े गरीब वंचित वर्गों का नेता बनकर के उभरे हैं, तो ये समाजवादी पार्टी को पच नहीं रहा, हजम नहीं हो रहा है। वो नहीं चाहते हैं कि हमारे सामने कोई पिछड़े वर्ग का नेता पैदा हो। तो आज जितनी मुखरता से हमारे नेता माननीय ओमप्रकाश राजभर जी अपनी आवाज़ को सदन से लेकर सड़क तक बोलने का काम कर रहे हैं, ये समाजवादी पार्टियों को चेहरा बेनकाब हो रहा है कि एक जाति का विकास नहीं, उत्तर प्रदेश में हर वर्गों का विकास होना चाहिए। और विकास करने के लिए हम मुद्दे चर्चा कर रहे हैं, सदन में पटल के पर रख रहे हैं, तो इसमें समाजवादी पार्टी को इस पर समर्थन करना चाहिए, न कि इसका विरोध करना है। विरोध करने का मतलब आप किसी भी अति पिछड़े वर्ग के नेताओं को नहीं चाहते हो कि वो नेता तैयार हों और अपने समाज की लड़ाई लड़ें। ये तो हमेशा से जेबा में रख करके राजनीति करना चाहते हैं, पैदल बनाकर राजनीति कर। हाय हिम्मत तो दो हज़ार बाईस में बता दें कितने अति पिछड़ों को टिकट दिया इन्होंने, कितने अति दलितों को टिकट दिया, कितने माइनॉरिटी के लोगों को टिकट दिया। तो ये आप राजनीतिक भागीदारी देंगे नहीं, सामाजिक स्तर पर सत्ता पाएंगे तो उत्थान करने के काम करेंगे नहीं, महापुरुषों का अपमान करेंगे, और जुल्म, जाति, अन्याचार, अत्याचार का बढ़ावा करेंगे, कानून व्यवस्था अपने हाथ में लेकर के अपराधियों को संरक्षण देने का काम करें, तो ये उत्तर प्रदेश की जनता ये नहीं देख रही है। हम तो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं ना, हम भाजपा के न्याय के लिए थोड़ी लड़ रहे हैं। हमारा गठबंधन सपा से था तो मजबूती से हमने पूर्वांचल में जिताने काम किया, हैसियत थी तो काहे नहीं हमें इटा इटावा कासगंज रामपुर में जीत लिए, क्यों नहीं जीत लिए? क्योंकि जिसका सहारा लिए थे वो उनका वोट खुद भाजपा के साथ चला गया। और इस बार दो हज़ार चौबीस में नब्बे परसेंट यादव भाजपा को वोट देंगे, नब्बे परसेंट मुसलमान भाजपा को वोट देंगे, और ये खाली चिल्लाते रह जाएंगे, दो तीन परसेंट इनके साथ रह जाएंगे और सब छोड़ करके इनका साथ चले। इनका गुंडागर्दी, इनका अराजकता, इनका जो नफरत नेताओं से है, जनता से, जनता इनको अब दोबारा सत्ता में लौटने नहीं देगी। इसलिए इनको दर्द हो रहा है कि माननीय ओमप्रकाश राजभर जी अति पिछड़ों के नेता क्यों बन रहे हैं, ये गरीबों की आवाज क्यों उठा रहे हैं। तो गरीबों का आवाज उठाने में जो भी बाधक बनता है, जनता उनको बाधक बना करके दरी पर बैठा देती है, फिर दोबारा सत्ता में आने नहीं देती है।
एक आखिरी सवाल आपसे, आने वाले कुछ महीनों में निकाय चुनाव संपन्न होने वाले हैं, उसके बाद दो हज़ार चौबीस का लोकसभा चुनाव है, तो सुभाषपा की क्या रणनीति है इन दोनों चुनाव को लेकर? दोनों चुनाव जो है अहम है, और क्या आ, किसी के साथ गठबंधन लोकसभा चुनाव के लिए सुभाषपा कर सकती है?
लोकसभा चुनाव में जब गठबंधन का जब टाइम आएगा तो किया जाएगा। नगर पंचायत चुनाव सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी अपने दम पर लड़ेगी। हमारे कार्यकर्ता, हमारे संगठन के लोग जहां चाहेंगे वहां चुनाव लड़ेंगे और पूरी मजबूती से हम पूर्व में भी चुनाव लड़े थे, अच्छा खासा परिणाम भी हमारे पक्ष में, एक दर्जन से ज़्यादा हमने अध्यक्ष बनाया था, पार्षद सैकड़ों से ज़्यादा संख्या में पार्षद हमने तैयार किया था। तो इस बार भी मजबूती से हम नगर पंचायत चुनाव भी हम लड़ेंगे और दमदारी के साथ हमारी भी नगर पंचायत में उपस्थिति दर्ज होगी। और इस अभियान के साथ हम लोग संगठन को मजबूत कर रहे हैं, कार्यक्रम चला रहे हैं और जन जन में अपने मुद्दों को लेकर के उनको अपने साथ खड़ा कर रहे हैं। जिन लोगों ने गरीब वंचित वर्गों को न्याय नहीं दिया है, सामाजिक स्तर पर उनका उत्थान नहीं किया है, ऐसे वर्गों को ऊपर उठाने के लिए माननीय ओमप्रकाश राजभर जी अपने संगठन के लोगों को निर्देश कर दिए हैं कि वो अपने अपने इलाकों में अपनी ताकत को मजबूत करें। हमारे पास ताकत मजबूत होगी तो हमारे पक्ष में परिणाम आएंगे। मुझे भरोसा है कि उत्तर प्रदेश की जनता अब माननीय ओमप्रकाश राजभर जी के साथ खड़ी हो रही है। इसीलिए विपक्ष की सभी पार्टियां माननीय ओमप्रकाश राजभर जी पर हमलावर हैं और उनको कमजोर करने के लिए साजिशें रच रहे हैं और दूसरे दूसरे दलों को पैसा दे करके कमजोर करने का कोशिश कर रहे हैं। तो आने वाले समय में नगर पंचायत और लोकसभा चुनाव हम मजबूती से लड़ेंगे। लोकसभा चुनाव में हम जिस तरफ खड़े होंगे उस तरफ डंका बजेगा। उत्तर प्रदेश की अस्सी सीटों को हम लोग जीतने का काम करेंगे। एक भी सीट सपा नहीं जीतेगी, वो नहीं होने देंगे। उत्तर प्रदेश में इनका सारा घमंड मैनपुरी में जाकर सिमट जाएगा, वो नहीं जीतेंगे सब।
तो ये थे हमारे साथ सुभाषपा के राष्ट्रीय महासचिव अरुण राजभर, जिन्होंने हमसे बातचीत में कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में कुल अस्सी सीटों में से समाजवादी पार्टी का खाता नहीं खुल पाएगा और नगर निकाय चुनाव को सुभाषपा अपने दम लड़ेगी। कैमरा पर्सन सुधीर के साथ मैं विवेक शाही, prime tv lucknow.
फिलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए prime tv. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।